नमस्ते बच्चों, कैसे हैं जी आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो अब से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का एसपी सब्जेक्ट, ठीक है। तो अभी हम लोग आज के इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम क्या है बच्चों? Introduction to corporate finance. Okay, तो ये जो हमारा लेसन है इसमें हम लोग क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं, सबसे पहले हम उसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग मीनिंग देखेंगे, उसके बाद इंपॉर्टेंस देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसके अलावा फिक्स्ड कैपिटल और वर्किंग कैपिटल के बारे में जानेंगे, फिर हम लोग कैपिटल स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे और फिर लास्ट में हम लोग डिस्टिंक्स देखेंगे, distinction between fixed capital and working capital, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमको ये लेसन के अंदर स्टडी करना है, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू किया जाए बच्चों। ओके, तो आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक ले सकते हो और पेंसिल भी हाथ में ले लीजिए। जो भी चीज़ें आपको टिक करवा के देती जाऊंगी आप लोग उसको मतलब निशान लगाते जाइएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इंट्रोडक्शन थोड़ा देखते हैं। तो बच्चों अगर मैं आपसे फाइनेंस के बारे में पूछूं कि फाइनेंस क्या होता है तो आप क्या बोलोगे? फाइनेंस का नाम आते ही आपके दिमाग में एक ही बात आती होगी, वो क्या? पैसा, है ना। तो वही फाइनेंस का मतलब वही होता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the term finance is related to finance, money and money management, ठीक है। जो फाइनेंस है वो किससे रिलेटेड होता है? मनी एंड मनी मैनेजमेंट से, ठीक है। It is related to inflow and outflow of money, ठीक है। इनफ्लो यानी क्या होता है? आना, और आउटफ्लो मतलब क्या होता है? जाना, यानी मनी का आना। सुनो, फाइनेंस किससे रिलेटेड है बच्चों? पैसा आना और पैसा जाना। किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का जो सक्सेस है वो किसके ऊपर डिपेंड होता है? आप कैसे फंड्स को, अ, कलेक्ट करते हो, यानी उनको कैसे इकट्ठा करते हो और कैसे उनका यूज़ करते हो, उसके ऊपर वो डिपेंड होता है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, आपने क्या किया, मतलब कैपिटल आपके पास है, ठीक है। अब वो जो आपका कैपिटल है ना, उससे आपको क्या करना है, अपना बिजनेस शुरू करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जितना भी पैसा आपके पास है उसका अच्छे तरीके से यूज़ करना पड़ेगा, सही जगह पे यूज़ करना पड़ेगा। अगर आप उसको ऐसे ही कहीं पे भी आ, मतलब कहीं पे भी आप लगा दोगे तब तो आपका पूरा पैसा भी ख़त्म हो जाएगा, आपका बिजनेस भी अच्छे से नहीं हो पाएगा, है ना। तो किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का सक्सेस दो चीज़ों पे डिपेंड होता है। पहला तो आप कैसे वो मनी का यूज़ करते हो, दूसरा आप कैसे मनी को कलेक्ट करते हो, यानी आप कैसे पैसा लेकर के आए हो। जैसे कि अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है तो समझ लीजिए आपको लोन चाहिए, ठीक है। अब मार्केट में ना दो बैंक्स हैं, एक तो बैंक ए है, दूसरा बैंक बी है, ठीक है। तो ये जो बैंक ए है ना वो फाइव परसेंट का इंटरेस्ट चार्ज करती है और बैंक बी जो है वो टेन परसेंट का इंटरेस्ट चार्ज करती है, ठीक है। तो बताइए आप कहाँ से लोन लोगे? आप बोलोगे बैंक बी इतना दे रहा है, बैंक ए इतना दे रहा है, तो कौन सा, अ, मतलब ज़्यादा बेनिफिशियल होगा बताइए? ऑप्शन ए, यानी कि बैंक ए से हम लोग क्या करेंगे, लोन लेंगे, बैंक बी से नहीं लेंगे, क्योंकि ये तो ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर रहा था। समझ में बात आई आपको? अगर आप ये ले लेते तो तब तो आप घाटे में चले जाते ना। तो वही है फाइनेंस मतलब क्या, वही, ये किससे रिलेटेड रिलेटेड होता है? मनी का आना और मनी का जाना। और किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का सक्सेस इसी के ऊपर डिपेंड होता है, कैसे आप पैसा लेकर के आते हो और कैसे उसका यूज़ करते हो, ठीक है। समझ में आया ना आपको फाइनेंस का मतलब? चलिए जी अभी आगे चलते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे बच्चों corporate finance का मीनिंग, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको आप लोग प्लीज़ अच्छे से टिक कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंस ऑफ कॉर्पोरेट नाम से क्वेश्चन पूछा गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पे मीनिंग और डेफिनेशन corporate finance का लिखना पड़ेगा। इसीलिए इस मीनिंग को अच्छे से समझिए और इसको टिक करके रखिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं मीनिंग में क्या दिया है बच्चों। Corporate finance deals with the raising and using of finance by a corporation. जो आपका corporate finance है ये किसके साथ डील करता है, तो raising and using of finance by a corporation. यानी रेजिंग मतलब क्या, फाइनेंस को क्या करना, रेज करना। जैसे अगर आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पैसा इधर उधर से, इधर उधर से मतलब कहीं से भी नहीं, आपको जो भी जैसे कि बैंक से या या तो आप लोन ले सकते हो या फिर आप अपने शेयर्स को मार्केट में इशू कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपके पास क्या होगा, पैसा आएगा, यानी कैपिटल इकट्ठा होगा, ठीक है। पैसा क्या होगा आपके पास, रेज होगा। तो corporate finance क्या है बच्चों, देखो it deals with the raising and using of finance. मतलब देखो आपके पास पैसा तो आ गया, लेकिन अगर आपने उसका अच्छे से यूज़ नहीं किया तो फिर उसका क्या फ़ायदा है ना। तो उसका आपको अच्छे से यूज़ करना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको कौन सिखाता है, तो corporate finance. समझ में बात आई आपको? It deals with the financing the activities of the corporation, यानी जो कॉरपोरेशन की एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, कोई भी एक्टिविटी होती है बिना पैसे के नहीं होने होने वाली है ना, तो उसमें भी पैसा लगता है। इसके अलावा कैपिटल स्ट्रक्चरिंग और फिर मेकिंग इन्वेस्टमेंट। कैपिटल स्ट्रक्चरिंग क्या होता है, कैपिटल स्ट्रक्चरिंग मतलब क्या, कैपिटल का पूरा स्ट्रक्चर, यानी कैपिटल आप कहाँ कहाँ से लेकर के आओगे। ओके, आप जैसे कि आप लोन लोगे बैंक से, या फिर आप क्या करोगे, आप अपने कंपनी का शेयर इशू करोगे मार्केट में, ठीक है। बहुत सारे सोर्सेज अवेलेबल होते हैं कैपिटल इकट्ठा करने के। समझ में बात आई आपको? तो वही कैपिटल स्ट्रक्चरिंग में भी ये जो corporate finance है वो आपकी हेल्प करता है। और मेकिंग इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, ठीक है, मतलब पैसा आपने इकट्ठा कर लिया, फिर उसको इन्वेस्ट कहाँ पे करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। समझ में बात आई आपको? तो ये सारी चीज़ें आपको कौन सिखाएगा, corporate finance, ठीक है। तो ये हो गया बच्चा इसका मतलब बच्चों इसका मीनिंग, ठीक है। तो आप लोग इसको टिक कर लेना, एक बार फिर से रीड कर लेते हैं। Corporate finance deals with the raising and using of finance by a corporation. Simple है ना। Corporate finance क्या होता है, it deals with the raising and using of funds by a corporation. फिर उसके बाद it deals with financing the activities of the corporation, फिर capital structuring and making investment decision. Okay, clear है। अब चलिए बच्चों हम लोग यहाँ पे डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। तो डेफिनेशन दिया है, किसने दिया है, हेनरी हॉगलैंड ने ये डेफिनेशन दिया है, ठीक है।
देखो यहाँ पे इनका नाम आप लोग याद रखना हेनरी का। और इन्होंने क्या बोला है कि corporate finance क्या होता है, it deals primarily with the acquisition. Acquisition मतलब क्या, एक्वायर करना यानी लेना, ठीक है। Acquisition and use of capital by business corporation, यानी कि जो आपका बिजनेस कॉरपोरेशन है ना, वो कैसे, मतलब ये जो corporate finance है वो किसके साथ डील करता है, वही जो हमने मीनिंग में देखा ना बच्चों, वही डेफिनेशन में दिया है। और डेफिनेशन के बारे में आप लोग को एक बात बता दूँ कि जब भी आप डेफिनेशन लिखते हो ना तो आप अपने मन से नहीं लिख सकते। मीनिंग तो आपको जो समझा आप अपने ओन वर्ड्स में लिखोगे चलेगा, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। लेकिन अगर आप डेफिनेशन अपने मन से लिखोगे तो नहीं चलेगा। डेफिनेशन जैसा यहाँ पे दिया गया है आपको सेम टू सेम उसी तरीके से लिखना है। और एक और बात बताते चलूँ, जो चीज़ आपके टेक्स्ट बुक में दी गई है ना उसी को पढ़ो, ज़्यादा इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपके टेक्स्ट बुक में दिया गया है उतना ही पढ़िए और अच्छे से पढ़िए, ठीक है, तब आप लोग एग्जाम में अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन दिया है हेनरी जी ने। क्या बोला है, corporate finance क्या होता है, it deals primarily with the acquisition, यानी कि क्या करना, जो भी आपका कैपिटल है उसको एक्वायर करना, okay, and use of capital, यानी कैपिटल का आप कैसे यूज़ करते हो, अच्छे तरीके से यूज़ करना, ओके, क्या कहलाता है, corporate finance. समझ में बात आई आपको? तो इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ोगे ना आपको याद हो जाएगा, एक बार में नहीं याद होने वाला, थोड़ा सा आपको बार बार ऐसे रिमाइंड करना पड़ेगा। जैसे एक बार आपने याद कर लिया, ठीक है, तो अब आप कहीं पे जा रहे हो तो फिर आप दिमाग में सोचते हुए जा सकते हो कि हाँ corporate finance का ये था डेफिनेशन, ये था डेफिनेशन, ठीक है। क्या होता है एक बार आपको बताऊं, corporate finance deals primarily with the acquisition and use of capital by business corporation, समझे? तो डेफिनेशन को भी टिक कर लो, ठीक है। चलिए जी अभी आगे चलते हैं। तो आगे यहाँ पे फाइनेंसिंग डिसीजन और इन्वेस्टमेंट डिसीजन हमको पढ़ना है, तो इसे भी हम लोग पढ़ लेते हैं। लेकिन उसके भी पहले यहाँ पर देखिएगा, जैसे जो फाइनेंस मैनेजर होते हैं ना, कॉरपोरेशन में जो फाइनेंस मैनेजर होते हैं उनको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है। तो पहला, the firm has adequate finance, यानी कि फर्म के पास पर्याप्त मात्रा में फाइनेंस है कि नहीं, क्योंकि देखो अगर फर्म के पास पैसा नहीं होगा वो काम अच्छे से नहीं कर पाएगी, बिना पैसों कुछ होता है क्या, नहीं ना, तो उसका ध्यान रखना पड़ता है किसको, फाइनेंस मैनेजर को। इसके अलावा जो भी फंड्स इकट्ठा हो रहा है, मतलब जो भी फंड्स बिजनेस में आ रहा है, ठीक है, वो सही सोर्स से आना चाहिए, क्योंकि सोर्सेज तो बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल हैं। जैसे कि मैंने आपको दो बैंक का एग्जाम्पल दिया था, बैंक ए और बैंक बी, ठीक है। बैंक ए दे रहा था फाइव परसेंट के इंटरेस्ट पे आपको लोन, और बैंक बी दे रहा था टेन परसेंट के इंटरेस्ट पे। देखो मैं आपको इधर लिख करके समझाती हूँ।
ए बी, ठीक है। बैंक ए फाइव परसेंट का इंटरेस्ट चार्ज करता है और बैंक बी टेन परसेंट का, बराबर। तो यहाँ पे आ, सही बैंक कौन सा होगा लोन लेने के लिए, ये वाला है ना, क्योंकि ये मिनिमम कॉस्ट में हमको दे रहा है। मतलब यहाँ पे जो आपका इंटरेस्ट है ना वो कम देना पड़ेगा, यहाँ पे ज़्यादा देना पड़ेगा, तो आप कौन सा चूज़ करोगे, ऑप्शन ए, समझे। तो वही यहाँ पे दिया गया है कि they are using the right source of funds that have minimum cost, यानी उसका जो भी फंड्स है उसका जो कॉस्ट है ना वो क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। इसके अलावा जो भी फंड्स आपने इकट्ठा किया है वो इफेक्टिवली, इफेक्टिव मतलब इफेक्टिवली यूज़ हो रहा है कि नहीं, ठीक है, ऐसे कहीं पे भी तो नहीं खर्चा कर रहे, इस बात का भी ध्यान रखना पड़ता है। और इसके अलावा लास्ट में यहाँ पे दिया गया है कि they are generating maximum return returns for its owners, मतलब जो भी ओनर्स हैं उनके लिए ज़्यादा रिटर्न क्या करना, जनरेट करना, इसकी भी देखभाल किसको करनी पड़ती है, फाइनेंस मैनेजर को। ओके, अब यहाँ पे दो टाइप के डिसीजंस दिए गए हैं बच्चों। The following two decisions are the basis of corporate finance. Corporate finance के दो डिसीजन यहाँ पे दिए गए हैं जिसकी मदद से हम लोग, मतलब corporate finance की मदद से हम लोग ये दो डिसीजन ले सकते हैं। पहला तो फाइनेंसिंग डिसीजन, दूसरा इन्वेस्टमेंट डिसीजन। अब ये फाइनेंसिंग डिसीजन और इन्वेस्टमेंट डिसीजन क्या होता है, वही जो अभी तक आपने पढ़ा। फाइनेंसिंग मतलब क्या, आप कैपिटल कहाँ कहाँ से इकट्ठा कर रहे हो, फाइनेंस मतलब ये जो फंड है वो आप कहाँ कहाँ से ला रहे हो, ठीक है, वो सही सोर्स से आना चाहिए क्योंकि मार्केट में बहुत सारे सोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। तो आप किसको सेलेक्ट करोगे, आप सही को चूज करोगे, है ना, गलत को कभी भी चूज नहीं करोगे, ठीक है। तो इसमें आपकी हेल्प कौन करता है बच्चों, corporate finance. देखो क्या दिया है, the business firm has access to capital market to fulfil its financial needs. यानी कि सबसे पहले आपको क्या करना होता है, आप ये सोचोगे कि जो भी मतलब हमारे बिजनेस को कितना पैसा चाहिए, ठीक है, और उसके हिसाब से आप सही सोर्स को सेलेक्ट करोगे। बहुत सारे बैंक्स रहेंगे तो उसमें से आपको सही सेलेक्ट करना होगा जो आपसे कम इंटरेस्ट लेगा, ठीक है, तो आप उसको सेलेक्ट करोगे ना, ज़्यादा वाले को क्यों सेलेक्ट करोगे। बात समझ में आई आपको? यस yes, देखो यहाँ पे वही दिया है कि बहुत सारे चॉइसेस होते हैं। The firm has multiple choices of sources of financing. तो अभी वो आपकी जिम्मेदारी है कि आप कैसे क्या करते हो, सेलेक्ट करते हो किसको, आ, मतलब आ, जो सोर्स ऑफ फाइनेंस है ना उसको आपको सही तरीके से सेलेक्ट करना चाहिए, ठीक है। तो ये फाइनेंसिंग डिसीजन हो गया। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट डिसीजन, इन्वेस्टमेंट डिसीजन मतलब क्या होता है, जो भी आपके पास पैसा आया हुआ है, ठीक है, आपने फंड्स तो इकट्ठा कर लिया लेकिन उसका यूज़ सही जगह पे होना चाहिए, ऐसे ही नहीं कहीं पे भी यूज़ कर दोगे, ठीक है। तो इस इन्वेस्टमेंट डिसीजन में भी corporate finance हमारी हेल्प करता है, ठीक है बच्चों, समझेगी नहीं। तो यहाँ पे हमने corporate finance का मीनिंग, डेफिनेशन और जो कुछ भी यहाँ पे इंट्रोडक्शन में दिया गया था वो देख लिया है। अभी हमारा अगला टॉपिक क्या है बच्चों, इंपॉर्टेंस ऑफ corporate finance, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा जाता है मतलब आपको पढ़ना ही है, ठीक है, कुछ भी छोड़ो मत, सब चीज़ पढ़ो।
तो चलो देखते हैं ये जो आपका corporate finance है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि अगर एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया कि आप इंपॉर्टेंस बताइए corporate finance का, तो फिर आप कैसे लिखोगे? तो सबसे पहले मीनिंग लिखने का, फिर उसके नीचे डेफिनेशन लिखने का, एंड आफ्टर दैट आप क्या करोगे, ये जो पॉइंट्स दिए गए हैं ना इनको लिखोगे एक एक करके और फिर इनका एक्सप्लेनेशन आपको लिखना होता है, ठीक है। तो एक सिंपल तरीका बताऊं, है ना, इतना सारा कोई इंसान कैसे याद करेगा? सही बात है, आप नहीं याद कर पाओगे, मैं जानती हूँ कोई नहीं याद कर सकता है ना। तो आपको क्या करना होता है, ये जो पॉइंट्स दिए गए हैं ना उनको आप बस याद कर लो। अगर आपको एक बार एग्जाम में पॉइंट याद आ गया बस उसके अंदर का तो आप लिख सकते हो, है ना, क्योंकि ये जो पॉइंट रहता है ना वो पढ़ करके ही हमको समझ में आ जाता है कि इसके अंदर क्या आएगा। इसीलिए आपको क्या करना चाहिए बच्चों, पॉइंट्स को अच्छे से याद करो, ठीक है, लिख लिख करके, चाहे आपको जैसे याद होता है आप वैसे याद करो, पर पॉइंट्स आपको याद होने ही चाहिए, ठीक है। पॉइंट्स याद कर लिया, उसके अंदर का आप लिख सकते हो और आपको फुल टू फुल मार्क्स मिल भी जाएंगे। तो चलो देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ corporate finance. तो सबसे पहला इंपॉर्टेंस क्या है बच्चों, हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग। ये जो आपका corporate finance होता है ना वो किसमें हेल्प करता है, डिसीजन मेकिंग में। अगर आपको कोई भी डिसीजन लेना है तो उसमें आपकी कौन मदद करेगा, corporate finance. ओके, चलो इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, इसमें क्या दिया है। एक्सप्लेनेशन आप प्लीज़ अच्छे से समझो क्योंकि पॉइंट्स आपको याद करना है, एक्सप्लेनेशन आपको खुद से लिखना है, ठीक है। देखो इसमें क्या दिया है कि most of the important decisions of business enterprise are determined on the basis of availability of funds, ठीक है। It is difficult to perform any function of business enterprise independently without finance. सबसे पहले यहाँ पे फाइनेंस की इंपॉर्टेंस को यहाँ पे समझाया गया है कि देखो कोई भी अगर इंपॉर्टेंट डिसीजन हमको बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में लेना होता है तो हमें फाइनेंस को ध्यान में रख करके लेना होता है। हमारे कंपनी के पास कितना पैसा अवेलेबल है इसके हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, जैसे हमें क्या करना है और भी प्रोडक्शन करना है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले चेक करोगे कि आपके कंपनी के पास उतना पैसा है कि नहीं, क्योंकि आपने प्रोडक्शन प्रोसेस तो स्टार्ट करवा दिया लेकिन पता चला कि आपके पास पैसा ही नहीं है। पैसा नहीं तो फिर रॉ मटेरियल कहाँ से लाओगे, वो नहीं आएगा तो आपका प्रोडक्शन शुरू कैसे होगा, है ना। इसीलिए कोई भी डिसीजन लेने से पहले हमें चेक करना पड़ता है कि हमारे पास फंड्स कितना अवेलेबल है, समझे ना, क्योंकि बिना पैसों के कोई भी टास्क परफॉर्म करना इट्स इम्पॉसिबल। ओके, तो every decision in the business is needed to be taken, uh, keeping in view of its impact on profitability. Uh, there may be number of alternative, but the management is required to select the best one which will enhance profitability. Business organization can, uh, can give green signal to the project only when it is financially viable. Uh, thus corporate finance plays significant role in decision making process. देखो बच्चों, अगर आपको वही जो मैंने आपको बताया, अगर आपको कोई भी डिसीजन लेना है तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपका जो बिजनेस है उसके पास कितना पैसा है, है ना। क्योंकि अगर पैसा ही नहीं रहेगा आप कोई भी डिसीजन ले लोगे तो ऐसे नहीं चलेगा, समझे। और आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि ये डिसीजन लेने से हमको प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। तो इसीलिए ये जो आपका corporate finance है वो किसमें मदद करता है, हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग, यानी डिसीजन मेकिंग में ये आपकी मदद करता है, ठीक है। तो ये पॉइंट का मतलब आप लोग को समझ में आया कि नहीं स्टूडेंट्स? देखो समझा कि नहीं? मैंने अकाउंट्स तो पूरा सिखा ही दिया है, फिर आप लोग कमेंट्स कर रहे थे एसपी सिखाने के लिए, तो मैंने सोचा चलो सिखाई देते हैं। तो आपको कैसा लग रहा है वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। हाँ, तो पहला पॉइंट याद हो गया, हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग। अगर बिजनेस से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है तो आपको सबसे पहले फाइनेंस चेक करना पड़ेगा, पैसा है तभी डिसीजन लो, नहीं तो फिर दूर हो जाओ, है ना। तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट होता है। फिर इसके अलावा यहाँ पे अगला पॉइंट है बच्चों, helps in raising capital for a project, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है बताती हूँ ना। देखो सबसे पहले ये एक्सप्लेनेशन एक बार रीड करते हैं, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ क्या दिया है इसमें। देखो, whenever a business firm wants to start a new venture, it needs to raise capital. Business firm can raise funds by issuing uh, shares, debenture, bonds और even taking loans from the bank. सुनो बच्चों, अगर आपको कोई भी नया वेंचर स्टार्ट करना है, नया वेंचर स्टार्ट करना मतलब कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना है, तो उस टाइम पे आपको क्या करना होता है, कैपिटल को रेज करना पड़ेगा। जैसे कि अभी एग्जाम्पल ले लेते हैं, वही प्रोडक्शन वाला लेते हैं अपना। हमें ना, हमें और क्या करना है, प्रोडक्शन को शुरू करना है, किसी नए प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हमको शुरू करना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। अब पैसा नहीं है आपके पास तो क्या करना पड़ेगा, आप कैपिटल को रेज करोगे, ठीक है। तो आप कैपिटल रेज करने के बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो आपको क्या करना होता है, जो मतलब करेक्ट ऑप्शन है, जो सही ऑप्शन है, उसे आपको क्या करना होता है स्टूडेंट, सेलेक्ट करना होता है, समझेगी नहीं। जैसे कि आप अपने कंपनी के शेयर्स इशू कर सकते हो, डिबेंचर्स इशू कर सकते हो, ठीक है, बॉन्ड्स या फिर आप लोन ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ों में आपको कौन हेल्प करेगा, यही corporate finance. इसीलिए corporate finance यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो helps in raising capital for a project, यानी किसी भी प्रोजेक्ट के लिए कैपिटल रेज करने में कौन हेल्प करता है, बोलो बोलो जल्दी से, corporate finance, ठीक है। तो ये हो गया जी इसका दूसरा पॉइंट। नेक्स्ट है यहाँ पे helps in research and development. अब आप सोचोगे कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ये corporate finance कैसे हेल्प करता है, बताती हूँ ना। अच्छा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मतलब आपको पता है क्या? रिसर्च करना और डेवलप करना है ना, वेरी सिंपल। तो चलिए सबसे पहले एक्सप्लेनेशन रीड करते हैं, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ।
Research and development must be undertaken for growth and expansion of business. देखो बच्चों, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट क्यों करते हैं, क्यों ज़रूरी है? जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, काहे को रिसर्च करने का, क्यों करने का? तो रिसर्च करने से क्या होता है, जो आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है ना वो और आगे ग्रोथ करता है, ठीक है। आपने बिजनेस स्टार्ट किया और आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, बस आप इसी में रह जाओगे। जो आपका कॉम्पिटिटर है ना वो आपसे आगे चला जाएगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते करते वो आगे चला जाएगा, आप पीछे रह जाओगे, है ना। इसीलिए हमें क्या करना होता है, रिसर्च करना होता है, जिसकी वजह से हमारे बिजनेस का डेवलपमेंट होगा, है ना। क्योंकि धीरे धीरे क्या होता है, जैसे कि जो आपके कस्टमर लोग हैं ना, उनका जो डिमांड है वो टाइम टू टाइम चेंज होते रहता है। ऐसा नहीं कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे हो बना रहे हो इस साल तो सबको पसंद आया, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगले साल भी यही चीज़ उनको पसंद आए। हो सकता है कि आपका कॉम्पिटिटर आपसे अच्छा चीज़ ला दे तो लोग उसको खरीदेंगे ना, आपका क्यों खरीदेंगे। तो आपको क्या करना होगा ऐसी कंडीशन में, जब आपका सेल्स डाउन होगा तो आपको चेक करना पड़ेगा, आपको रिसर्च करना पड़ेगा कि मेरा सेल्स डाउन कैसे हुआ, अगले साल तो इतना था पर इस साल इतना कैसे हो गया। तो जब आप रिसर्च करोगे तब जाके आपको पता चलेगा कि हाँ मेरा कॉम्पिटिटर जो है वो ज़्यादा मतलब मेरे से अच्छा चीज़ दे रहा है लोगों को, इसके लिए लोग उसकी तरफ जा रहे हैं, मेरी तरफ नहीं आ रहे, ठीक है। तो ये बात का पता आपको कैसे चला, जब आपने रिसर्च किया तब, ठीक है। अब रिसर्च करने के बाद आप क्या करोगे, जैसा आपका कॉम्पिटिटर कर रहा है वैसा करने की कोशिश करोगे ताकि फिर से जो कस्टमर है वो आपकी तरफ आए और आपके प्रोडक्ट्स को खरीदें, समझे। तो वही है यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट, रिसर्च करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसकी वजह से आपका जो बिजनेस का ग्रोथ है वो होता है, ठीक है। Detailed technical work is essential, essential for the execution of project. Research and development is lengthy process and therefore funds have to be made available through on the research work. This would require continuous financial support. देखो बच्चों, जैसे अगर आपको कोई भी रिसर्च करना है तो वो फ्री में तो होगा नहीं। जैसे कि अगर आप यही यही लेते हैं ना कि आपका जो कॉम्पिटिटर है वो ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट लोगों को दे रहा है तो लोग उसकी तरफ जा रहे हैं। अब आपको इस बात का पता लगाना है तो कैसे पता लगाओगे? आप एक जगह बैठे-बैठे पता लगा लोगे कि ऐसा हो रहा है इसके वजह से? नहीं, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पूरा अच्छे से रिसर्च करना पड़ेगा। आप किसी को तो भेजोगे कि जाओ पता करो ऐसा क्यों हो रहा है, तो लोग जाएंगे, तो ऐसे फ्री में जाएंगे नहीं, आपको उनको पैसा भी देना पड़ेगा। यानी कोई भी रिसर्च करना होता है आपको तो पैसा तो वहाँ पे लगता ही है, वहाँ पे फंड्स की रिक्वायरमेंट तो होती ही है, क्योंकि पैसा नहीं रहेगा तो फिर आप रिसर्च भी नहीं कर सकते, ठीक है। Many a times company has to upgrade its old product or develop new product to attract the consumer. ठीक है, वही दिया यहाँ पे कि जैसे कि कई बार क्या होता है, जो कंपनी है उनको क्या करना, जैसे यहाँ पे बहुत अच्छा हमने एग्जांपल ले लिया, इससे आपको समझेगा। पहले ये वाला प्रोडक्ट लोग खरीदते थे लेकिन इस साल नहीं खरीद रहे हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमारा प्रोडक्ट है इसको हमें कुछ ना कुछ तो इसमें चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है।
किस लिए? कस्टमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। For this company has to conduct survey, और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सर्वे करना पड़ेगा। आप लोगों को भेजोगे कि जाओ पता लगाओ कि ये जो, अ, कंज्यूमर्स हैं उनको किस टाइप का प्रोडक्ट चाहिए, कैसा चाहिए, तो वो लोग जाएँगे, ठीक है, और पता लगाएँगे। समझ में आया? आपको पूरा अच्छे से मार्केट एनालिसिस करना पड़ेगा कि मार्केट में इसकी डिमांड है कि नहीं। अगर मैं इस तरीके से अपने प्रोडक्ट में चेंजेस करता हूँ तो कंज्यूमर लोग इसको खरीदेंगे कि नहीं, मार्केट में क्या चल रहा है, ये सारी चीज़ें आपको पता करनी पड़ेंगी। और अगेन आपको ये पूरा एनालिसिस सर्वे करने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ेगी? बोलो, पैसा। पैसा नहीं तो कुछ नहीं। तो यहाँ पे भी आपका corporate finance आया ना, पैसा आया कि नहीं? तो वही है, helps in research and development. Corporate finance किसमें हेल्प करता है? रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। तो ये हो गया जी आपका तीसरा पॉइंट। अगला यहाँ पे है helps in smooth running of business. ये पॉइंट तो बहुत सिंपल है। देखो, अगर आपको बिजनेस को अच्छे से रन करवाना है, अच्छे से उसको चलाना है, तो फिर पैसा तो चाहिए, है ना। क्या करना पड़ेगा? देखो, आपका जो बिजनेस है वो कैसे अच्छे से काम करेगा, कैसे अच्छे से चलेगा, जब आप रेगुलर बेसिस पे अपने एम्प्लॉय लोग को पैसा दोगे, है ना। अगर आप किसी को सैलरी नहीं दे रहे तो जो आपका वर्कर या फिर जो आपका एम्प्लॉय है ना, वो काम छोड़ करके भाग जाएगा। काम छोड़ करके भाग गया तो आपका बिजनेस तो धरा का धरा रह जाएगा, है ना। तो, अ, क्या करना पड़ता है, अगर आपको बिजनेस को अच्छे से चलाना है, सब मैनेजमेंट करके रखना है, तो आपको रेगुलर बेसिस पे एम्प्लॉयज़ को सैलरीज पेड करना होगा ऑन टाइम, ठीक है। फिर जो लोन्स आपने लिए हैं उसको भी सही टाइम पे, अ, पे, अ, मतलब पेमेंट उसका करना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी प्रॉपरली देना पड़ेगा, है ना। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो अगली बार जब आप लोन लेने जाओगे ना तो कोई आपको लोन नहीं देगा, क्योंकि उनको याद है कि पिछली बार इसने लिया था तो इसने दिया नहीं था, समझे, वो आपको देना पड़ेगा। फिर, अ, रॉ मटेरियल आपको परचेस करना पड़ेगा, जब भी ज़रूरत है तो रॉ मटेरियल लाओगे तभी तो गुड्स बनाओगे ना, समझे। फिर, अ, सेल्स प्रमोशन भी आपको करना पड़ेगा, जो भी आपके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं उनका आपको प्रमोशन भी करना पड़ेगा, है ना। उनका एडवर्टाइजमेंट करोगे तब तो लोग खरीदेंगे, समझे कि नहीं। फिर, अ, न्यू प्रोडक्ट्स भी आपको लॉन्च करने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ों के लिए किसकी ज़रूरत है भाई? पैसा। पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ये जो corporate finance है ना, वो किसमें हेल्प करता है? बिजनेस को अच्छे से चलाने में, रन करने में। तो helps in smooth running of business, समझे, अ, बिजनेस फर्म, ठीक है। तो ये आपका फोर्थ पॉइंट है। I hope कि आप लोग को समझा रहेगा। एग्जाम में आया तो अपने मन से लिखने का, ठीक है, ज़्यादा, अ, चिंता मत करो, आज आराम से आप बस पॉइंट को समझते चलो, बाकी आप अपने मन से लिख सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर आ गया हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग, तो डिसीजन मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए। आप उसको हिंदी में समझिए और फिर इंग्लिश में उधर एग्ज़ाम में लिखिएगा, ठीक है? वो अपने आप दिमाग में आता है, चिंता मत करो, ठीक है? चलो आगे चलते हैं। यहाँ पे कितने पॉइंट्स दिए गए हैं? टोटल टेन पॉइंट्स हैं। दस के दस को अच्छे से याद कर लो, क्योंकि हो सकता है एक आध एक आध अगर आप भूल गए तो आपको कम से कम जैसे एक या फिर दो आप भूल गए तो आठ तो याद रहेंगे ना, इसीलिए सब याद करने का, ठीक है? चलो देखते हैं, अगला पॉइंट है brings coordination between various activities, यानी ये जो आपका corporate finance है वो क्या करता है बच्चों? कोऑर्डिनेशन मतलब क्या होता है? कोऑर्डिनेशन मतलब एक साथ मिलकर, मिलजुल करके आ, काम करना, कोऑर्डिनेट करना है ना, एक दूसरे की मदद करना, ठीक है? तो बहुत सारी जो एक्टिविटीज़ होती है ना बिजनेस की, ओके, तो उसमें वो कोऑर्डिनेशन लेकर के आता है कौन? Corporate finance. कैसे? चलो ना इसको रीड करते, रीड करेंगे तो समझेगा। Corporate finance plays significant role in control and coordination of all all activities in an organization. For example, production will suffer if finance department does not provide adequate finance for the purpose. देखो बच्चों यहाँ पे परचेज, परचेज दिया है। मैं आपको फिर से एक बार फिर से बताती हूँ, ध्यान से सुनो, मैं कुछ ज़्यादा ही आगे आगे भाग रही हूँ, पर आराम आराम से करते हैं। जो आपका corporate finance है, इट प्लेज सिग्निफिकेंट यानी कि important role in control and coordinate of all activities in an organization, यानी ऑर्गेनाइजेशन में जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको कंट्रोल करने और कोऑर्डिनेट करने में कौन हेल्प करता है? ये corporate finance बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करता है। जैसे कि एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं, सुनो। प्रोडक्शन विल सफ़र, यानी पहले पूरा पढ़ने दो। Production will suffer if finance department does not provide adequate finance for the purchase of raw material and meeting other day to day financial requirements for smooth running of production units. देखो बच्चों, अगर जो आपका प्रोडक्शन है ना उसको सफ़र करना पड़ेगा, सफ़र मतलब क्या, उसमें डिस्ट्रैक्शन आ सकता है, ठीक है। कब आ सकता है? जब फाइनेंशियल जो डिपार्टमेंट है ना वो अगर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को फाइनेंस प्रोवाइड नहीं करेगा तो फिर जो आपका प्रोडक्शन है वो उसको सफ़र करना पड़ सकता है, समझे कि नहीं, है ना। अगर पैसा नहीं दोगे तो प्रोडक्शन कैसे होगा, रॉ मटेरियल तो खरीद ही नहीं पाएंगे। जब रॉ मटेरियल नहीं खरीदेंगे तो फिर हम कैसे प्रोडक्शन करेंगे, बराबर। जो भी हमारी डे टू डे एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है, उनका खर्चा कैसे आएगा। तो इसीलिए रेगुलर सप्लाई होते रहनी चाहिए किसकी, फाइनेंस की, समझे। Due to this sales will also suffer. और अगर ऐसा हुआ आप प्रोडक्शन अच्छे से नहीं कर रहे हो तो इसके लिए क्या होगा, जो आपका सेल्स है उसको भी सफ़र करना पड़ सकता है, क्योंकि जब प्रोडक्ट ही नहीं रहेगा, लोग आपका डिमांड कर रहे हैं, कंज्यूमर बोल रहे हैं हमको चाहिए चाहिए, लेकिन आप प्रोडक्शन ही नहीं कर रहे, ठीक है, प्रोडक्शन नहीं करोगे तो आपके जो कंज्यूमर्स हैं, देखो उनकी ज़रूरत है तो वो दूसरे, दूसरे के पास चले जाएंगे खरीदने के लिए, है ना, क्योंकि बहुत सारे आ, आपके कॉम्पिटिटर तैयार बैठे हैं, एक ने अगर आपने नहीं दिया तो दूसरा देने के लिए तैयार बैठा है, ठीक है, तो वहाँ पे आपका जो सेल्स है उसको भी सफ़र करना पड़ सकता है। और इसी प्रकार से क्या होगा, income of concern as well as rate of profit will be affected. अब देखो आपका जो सेल्स है वो अच्छे से नहीं होगा क्योंकि आपने प्रोडक्शन ही नहीं किया, और प्रोडक्शन क्यों नहीं किया, क्योंकि पैसा नहीं दिया, किसने नहीं दिया, फाइनेंस डिपार्टमेंट ने नहीं दिया, ठीक है। तो इन सारे कारणों से क्या होगा, जो आपका प्रॉफिट है वो भी अफेक्ट होगा, है ना, क्योंकि जब बिका ही नहीं तो आपको प्रॉफिट कहाँ से होगा, जब आपने बेचा ही नहीं तो आपका प्रॉफिट कैसे होगा बच्चों, है ना। Thus efficiency of every department depends upon, uh, depends upon the effective, effective financial management. यानी अगर आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट अच्छा है तब तो समझो सब कुछ अच्छे से चलेगा, लेकिन अगर आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट ही कमज़ोर है तब प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये जो corporate finance होता है ना वो किस में हेल्प करता है, तो brings coordination between various activities, यानी जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनके बीच में कोऑर्डिनेशन लाने में हेल्प करता है। कौन, corporate finance, क्योंकि पैसा नहीं तो कुछ नहीं। चलिए आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे सिक्स पॉइंट है कि प्रोमोट्स एक्सपांशन एंड डाइवर्सिफिकेशन। अब ये सब क्या है, तो एक्सपांशन मतलब क्या होता है, फैलाना। डाइवर्सिफिकेशन मतलब क्या, डाइवर्सिफिकेशन यानी कि डिफरेंट हम बोल सकते हैं, चेंजेस, ठीक है। तो चलो देखो इसमें क्या लिखा है कि modern, modern machines and modern techniques are required for expansion and diversification. सुनो बच्चों, अगर आपको क्या करना है, एक्सपांड करना है अपने बिजनेस को, उसका एक्सपांशन करना है और डाइवर्सिफिकेशन करना है। डाइवर्सिफिकेशन मतलब क्या, जैसे आपका जो प्रोडक्ट है उसमें आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं तो उस टाइम पे क्या होगा, क्या क्या करना होगा बताइए, आपको नई मशीन्स लानी पड़ेंगी, क्योंकि जो पुरानी मशीन्स है ना वो किस लिए यूज़, वो, वो वाला प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए, वो वाला प्रोडक्ट मतलब क्या, जैसे कि आपके पास एक मशीन है, ठीक है, उसमें आप क्या करते हो, अपने प्रोडक्ट को मतलब, अ, बनाते हो, उसका प्रोडक्शन करते हो। लेकिन कुछ सालों के बाद क्या होता है कि, अ, मार्केट में नई नई मशीन्स आ गई हैं, जो, अ, लोगों की डिमांड है ना उसमें चेंजेस आ गए हैं, ठीक है, लोग अब उस प्रोडक्ट को ज़्यादा पसंद नहीं करते बल्कि दूसरे प्रोडक्ट को पसंद करते हैं। तो अभी ऐसे में आपको क्या करना पड़ेगा, वही मशीन खरीद करके लानी पड़ेगी, मॉडर्न वाली मशीन, क्योंकि ये वाले से अभी आप प्रोडक्शन करके भी क्या करोगे, क्योंकि कोई खरीदता ही नहीं है, ठीक है। अब अगेन अगर आपको मशीन्स, मॉडर्न मशीन्स और टेक्निक्स अगर आपको चाहिए तो फिर क्या लगेगा, पैसा, है ना, पैसा रहेगा तब तो जाके मशीन और जो भी मॉडर्न टेक्निक्स है उनको आप खरीद पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी corporate finance provides money to purchase modern machines and technologies, ठीक है, जो भी मशीन्स और टेक्नोलॉजीज हैं उनको खरीदने के लिए कौन हेल्प करता है, तो corporate finance, यही पैसा देगा ना तभी तो जा करके खरीदोगे, ठीक है। Therefore finance becomes mandatory for expansion and diversification of कंपनी। अगर आपको एक्सपांशन और डाइवर्सिफिकेशन करना है देन यू नीड मनी, और मनी कौन, मनी का जो रिक्वायरमेंट है उसको कौन फुलफिल करेगा? Corporate finance, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पॉइंट नंबर सिक्स भी देख लिया। अभी हम लोग पॉइंट नंबर सेवन की बात करेंगे। तो ये क्या है बच्चों? मैनेजिंग रिस्क। अब देखो बच्चों, कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हो उसमें रिस्क तो होता ही है। जैसे कि अचानक से क्या हो सकता है, जो आपका सेल्स है ना वो डाउन हो सकता है, या फिर कोई नेचुरल कैलामिटी आ गई, ठीक है, इसके अलावा स्ट्राइक की वजह से लॉस हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों से आपको लॉस भी हो सकता है। अगर आपने बिजनेस किया है ना तो आपको लॉस के लिए भी तैयार रहना चाहिए, ठीक है। आप पहले से तैयारी करके रखो कि मुझे प्रॉफिट, मतलब प्रॉफिट तो आपको कमाना ही है, लेकिन कभी-कभी आपको लॉस भी हो सकता है। तो जब भी आपको लॉस होगा तो उस टाइम पे आपको क्या करना पड़ेगा बताइए। जैसे कि आपका बिजनेस अभी बहुत अच्छे से चल रहा है, आप मस्त प्रॉफिट कमा रहे हो, कोई टेंशन नहीं है, आप, अ, टाइमली सबको, अ, उनका पेमेंट कर रहे हो, जो भी आपके एम्प्लॉयज़ हैं उनको पैसा दे रहे हो। लेकिन एक समय ऐसा आया जब आपका सेल्स एकदम डाउन हो गया, ठीक है, अब एक महीने में आपको कुछ भी प्रॉफिट वगैरह नहीं हुआ, तो क्या करोगे? इस बार आप अपने एम्प्लॉयज़ वर्कर्स को सैलरी नहीं दोगे, वर्कर्स को वेजेस नहीं दोगे, ऐसे नहीं होता है, आपको देना पड़ेगा। तो आप क्या करोगे, कहाँ से लाओगे पैसा, क्योंकि इस बार तो आपको प्रॉफिट ही नहीं हुआ। तो सुनो, इसी टाइम के लिए हम लोग क्या करते हैं, अलग से पैसा हमको रखना पड़ता है, ठीक है। जैसे आपके फैमिली में भी हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे पैसे होते हैं उनको बैंक में डिपॉजिट करके रखते हैं, ठीक है। क्यों रखते हैं? आ, कहती होंगी आपकी मम्मी कि रख दीजिए, कभी आ, मतलब कोई ख़राब स्थिति आई तो वहाँ पे वो काम आएगा। उसी प्रकार से बिजनेस में भी होता है, ठीक है। बिजनेस में अगर कभी कोई लॉस हो गया तो उसको मैनेज करने के लिए हमें क्या करना होता है, अलग से पैसा रखना होता है, ठीक है। अब वो पैसा अगेन कौन देगा, आ, मतलब किसकी हेल्प से आएगा, तो वही corporate finance की मदद से आएगा, समझे कि नहीं। तो ऐसे सारे लॉसेस को मैनेज करने के लिए फाइनेंशियल पैसा आपको रखना पड़ता है, financial aid to manage such risk, वही दिया है यहाँ पे, ठीक है, मैनेजिंग रिस्क। तो मैनेज, रिस्क को मैनेज करने में भी कौन हेल्प करता है, Corporate finance, ओके। चलो नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, रिप्लेस ओल्ड असेट्स। अब ये क्या है, तो जो आपके असेट्स होते हैं, ठीक है, वो धीरे धीरे क्या होते हैं, पुराने हो जाते हैं, है ना। आपने खरीदा कोई मशीनरी, ठीक है, कोई मशीन आपने खरीदी, अब वो दस साल बाद पुरानी तो हो ही जाएगी, या फिर बीस साल, बीस साल तो बहुत ज़्यादा मैंने बोल दिया, दस साल या फिर पंद्रह सालों में पुरानी हो जाएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो अभी आउटडेटेड हो गया, अब उसका यूज़ कोई नहीं करता, तो आप क्यों यूज़ करोगे, आपको भी नई मशीन चाहिए। अब नई मशीन चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, पैसा तो लगाना पड़ेगा, पैसा लगाओगे तब जाके आपको नया असेट मिल पाएगा। तो उस टाइम पे भी आपकी हेल्प किसने की, corporate finance ने की, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में वही दिया है कि asset such as plant and machinery become old and outdated over the year, मतलब सालों साल वो क्या हो, मतलब कुछ सालों के बाद वो क्या हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, आउटडेटेड हो जाते हैं, ठीक है। तो इस टाइम पे हमें क्या करना होता है, उनको रिप्लेस कर दो, उनको बेच दो, नया खरीदो, ठीक है। अब इसके लिए पैसा, हम्म, पैसा तो चाहिए रहेगा। फिर यहाँ पे अगला पॉइंट है payment of dividend and interest. अब ये क्या होता है, सुनो ना बताती हूँ। Finance is needed to pay dividend to share holders, interest on interest to creditors, banks etcetera. सुनो जी सुनो, अब आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे अगर आपने अपने कंपनी के शेयर्स को इशू किया है, देखो बच्चों जब हम लोग शेयर इशू करते हैं तो लोग उसको खरीदते हैं, तो क्या ऐसे ही खरीद लेंगे? नहीं, उनके, वो शेयर के बदले उनको कुछ पैसा चाहिए होता है, तो जो पैसा हम वो शेयर के बदले में उनको देते हैं ना, उसी को क्या बोला जाता है, डिविडेंड, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी आपके शेयर होल्डर्स हैं, यानी जिन्होंने भी आपके कंपनी के शेयर को खरीदा है, उनका डिविडेंड आपको रेगुलर बेसिस पे पे करना पड़ेगा और इसके लिए आपको फाइनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा अगर आपने कहीं से लोन वगैरह लिया है, ठीक है, जो भी आपके क्रेडिटर्स हैं, बैंक है, उनको टाइमली आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब भी आप फाइनेंस क्या करोगे, जब भी आप ये पैस मतलब पैसा उनको दोगे तो इसके लिए आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी ना, जब आपके पास पैसा रहेगा तब तो आप दोगे, समझे। तो यहाँ पे भी आ गया corporate finance. तो payment of dividend and interest. फिर यहाँ पे लास्ट पॉइंट है आपका पेमेंट ऑफ टैक्सेस, टैक्सेस। तो गवर्नमेंट को आपको टैक्स भी देना पड़ेगा, है ना। Company has to pay taxes to government such as income tax, goods and service tax, ठीक है। आपने टैक्स के बारे में ऑलरेडी टेंथ स्टैंडर्ड में सीखा ही है, है ना, मैथमेटिक्स में, मैथ्स पार्ट वन में, अलजेब्रा में भूल गए होंगे, जाने दीजिए कोई बात नहीं। तो हमें गवर्नमेंट को टैक्स भी देना पड़ता है। अब टैक्स दोगे तो ऐसे ही नहीं, आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, पैसा रहेगा तभी तो आप पैसा दोगे उनको टैक्स के रूप में, बराबर। तो इनकम टैक्स आपको पे करना पड़ सकता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स आपको पे करना पड़ सकता है। और क्या, fees to register registrar of companies on various occasions. और जो आपको मतलब आपके कंपनीज के जो रजिस्ट्रर हैं, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है, ठीक है, तो उनको कई सारे वोकेशंस ऐसे आते हैं जहाँ पे उनको पैसा देना पड़ सकता है आपको, ठीक है। तो इसके लिए भी हमको किसकी ज़रूरत पड़ती है बच्चों, फाइनेंस की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दस पॉइंट्स आपके कंप्लीट हुए, तो इन्हें आप लोग प्लीज़ अच्छे से याद करना, इसको टिक करके रखो। अगर आपसे एग्जाम में पूछा इंपॉर्टेंस ऑफ corporate finance, तो मीनिंग, डेफिनेशन और इसके अलावा इसके आ, कम से कम कम से कम क्या पूरे पॉइंट्स आप याद कर लो, जितना एग्जाम में याद रहेगा उतना लिखना, ठीक है। तो पहला क्या था, एक बार आपको रिवीजन करवा देती हूँ। पहला helps in decision making, second helps in raising capital for a project project, फिर तीसरा helps in research and development, चौथा है helps in smooth running of business firm, इसके अलावा brings coordination between various activities, फिर सिक्स वन है promotes expansion and diversification, managing risk, seventh one है, एट्थ वन क्या है रिप्लेस ओल्ड असेट्स, फिर यहाँ पे नाइन्थ वन है payment of dividend and interest, फिर लास्ट वन है पेमेंट ऑफ टैक्स, टैक्सेस और फीस, ठीक है बच्चों। तो इसे आप लोग अच्छे से याद कीजिएगा, ठीक है, पॉइंट्स को अच्छे से याद करो, बाकी अंदर का तो आप लोग अपने मन से लिख ही लोगे।
तो आज का ये वीडियो जो है हम इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। यहाँ पे हमने क्या-क्या सीख लिया है सुनो आपको बता देती हूँ एक बार, है ना। मीनिंग देखा, डेफिनेशन भी देखा, फिर इम्पोर्टेंस देख लिया। अभी ये सब कुछ जो बचा हुआ है इसको हम लोग धीरे-धीरे करके कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो जितना मैंने आपको पढ़ाया है उसको आप लोग अच्छे से रिवाइज़ कीजिए और ये वीडियो कैसा लगा आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। ये जो आगे वाला आ, मतलब आगे वाले जो भी टॉपिक्स हैं आ, उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.